अगर किसी वस्तू व्यक्ति या घटना से कोई संबंद निकलता है तो याद रखना चाचा विधायक है हमारे इसो को देखकर सिर्फ मुस्कराइए क्योंकि हमारा उद्देश किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पह कारिगरों की तो आज इस वीडियो में हम आपको कुछ बेवकुफ और जुगारी कारिगरों से मिलाने वाले हैं तो वीडियो का पूरा मज़ा लेने के लिए हमारे साथ लाश्ट तक बने रहें सबसे पहले इस बेवकुफ कारिगर को देखो बेवकुफ ने पता नहीं कैसे दिवार में सिर्फ असा लिया अच्छा अब एक भाई साब ट्रक से RCC के मिक्चर को खालरी कर रहे थे पीचे से एक भाई साब ने उंगली कर दी फिर जो हुआ आप देख ही रहे हो इस कारिगर से फर्स में कुछ जगत छुट गई थी तो ऐसे ठीक कर रहा है अरे भाई साब अब निकलों के कैसे और अब इन भाई साब के काम करने का तरीका भी देख लो यह तो बेवकुफों के सरदा लगते हैं अब पता नहीं यहां से कैसे निकलेंगे वाह क्या सीन है वाह क्या सीन है अब आप इन भाई साब के काम को देखकर हिरान हो जाएंगे वेसे हम इनको जुगाड़ी भी कर सकते हैं इतनी सारी इटो को एक साथ ले जाना वाकई बड़ी हिम्मत का काम है और अब ये कारीगर बड़े वाले जुगाड़ी है भाई साब ने इटो को उपर तक पहुचाने का बहुत गजब का जुगाड़ किया है इस बेवकूफ कारीगर ने ऐसी दिवार बनाए है जो बनाते ही गिर गए और साथ में खुद भी जा गिरे इस बेचारी कारीगर ने दिन भर की मेनत से फर्स तेयार किया था कि पतानी कहां से कुट्ता आ गया और बेचारे कारीगर की मेनत पर पानी फिर गया कुछ लोग इतनी बेवकूफे से काम करते हैं कि देखर हसी आ जाती है ऐसे ही ये भाई साब RCC के मिक्चर में डंडा डाल रहे थे कि भाई साब के इस डंडा पड़ गया वाँ भाई साब कमाल करते हो दोस्तों धूप तेज होती है तो किसी भी विक्ति को काम करने में परिशानी होती है इसलिए इस कारेगर ने धूप से बचनी के लिए कितना शांधार जुगार किया है गजब का दिमाग लगाया है भाई और अब इस मशीन को देखो लगता है मसीन ने कोई नशा कर लिया है जो इदर उदर भाग रही है अब इन नमूनों को देखो एक ब्यवकूफ रेतिक हाली कर रहा है तो दूसरा ब्यवकूफ वापस बढ़ने में लगा है कैसे किसे लोग है दुन्या में दोस्तों वीडियो देखकर कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें